इस वक्त की बड़ी खबर दिल्ली से सटे नोएडा से, जहां हवाला कारोबारियों के खिलाफ बड़ा एक्शन हुआ है। UP ATS, आयकर विभाग और पुलिस के एक्शन में अब तक तीन करोड़ बासठ लाख रुपए कैश जब्त हुए हैं और पुलिस ने बड़ी रकम के साथ आठ आरोपियों को गिरफ्तार भी किया है। देखिए, जानकारी के मुताबिक सूरत के व्यापारी से नोएडा के कारोबारी को हवाला के जरिए यह पैसा पहुंचा था। तो UP ATS, पुलिस, आयकर विभाग का यह एक्शन, जहां काफी मात्रा में कैश जब्त, कार्रवाई में अब तक आठ हवाला कारोबारियों को गिरफ्तार किया गया है। तो UP ATS और पुलिस आयकर विभाग का यह संयुक्त एक्शन और इस एक्शन का परिणाम क्या, आठ हवाला कारोबारियों पर शिकंजा कस चुका है। सूरत से नोएडा के कारोबारी के लिए रुपए भेजे गए थे। ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ हमारे सहयोगी अरविंद ओझा जुड़ चुके हैं। अरविंद, किस तरह से यह खबर सामने आई और अब तक क्या कुछ एक्शन, क्योंकि ये बहुत बड़ी अपने आप में यह खबर है।
जी बिल्कुल, देखिए आशुतोष, दो दिन पहले ही noida police ने आ, तीन संदिग्ध गाड़ियों को आ, सेक्टर अंठावन इलाके में पकड़ा था और जब आ, गाड़ियों की तलाशी ली गई थी तो करोड़ों रुपए की रकम रिकवर हुई थी। उसके बाद आ, पुलिस ने आठ लोगों को हिरासत में लिया था और उनसे पूछताछ के बाद उन्हें गिरफ्तार कर लिया था। उनके पास से कैश रिकवर हुए थे, साथ ही साथ कई आ, जो आ, सरकारी डिपार्टमेंट के जो मोहर होते हैं वो रिकवर हुए थे। उनसे पूछताछ के बाद दिल्ली में noida police ने छापेमारी की और इनकम टैक्स के अधिकारियों के साथ तीन लोगों को हिरासत में लिया। उनके पास से भी आ, आ, तकरीबन बानवे लाख रुपए जो कैश है वो जब्त किए गए हैं। फिलहाल उन तीनों से इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की पूछताछ करी है। तो कुल मिलाकर अगर बात की जाए तो इसमें करोड़ों रुपए सीज हुए हैं और फिलहाल हवाला कलेक्शन की बात सामने आ रही है और इसको लेकर कारोबारियों से न सिर्फ ATS, इनकम टैक्स और noida police तीनों पूछताछ कर रही है।
जी अरविंद, शुक्रिया अरविंद इस पूरी खबर पर नजर बनाए रखने के लिए और दर्शकों को अपडेट पहुंचाने के लिए आपका।